आप दिखेगा, UPSC ऐसे ऐसे लड़की निकाले रहेंगे न, इंजिनरिंग किया है, मेडिकल किया है, उसको इतिहास भूगल से आते पते नहीं, आया छो महीना एक साल तो यारी किया, टॉप करके चल गिया, लेकिन जिनका रेजल्ट होने वाला रहता है न, उनकी बस एक ही क कर ला है, दीरे लगाए कि तेज़, मावने में हम कभी भेदभाव नहीं करते हैं, नहीं करना भी नहीं चाहिए, सिख्षक का भेदभाव काम नहीं है, बराबर पीटो एक दम भयानाग, एस्पेरो जाइब, एस्पेरो जाइब, संज्मिया के कि नहीं आगया, हम जिसको प कर दी हैं, नहीं तो पहले आम पीटते थे ना तो निर्जीव समझ के पीटते थे, आप दूनों हाथ समारते थे, पिटाया है कि नहीं तुम किसी बैच कर दे, पिटाया है, चलिए आप आगे बढ़ते हैं, यह एदम खड़े बता रहे हैं, आप लोग इसको नहीं याद कर कभी नहीं याद होगा, बात समझी इस चीज को, जीन लड़कों का result होता है, उनकी एक ही आदियत होती है, उनमें एक common आदत होती है, जिस चीज को पढ़ चुके रहते हैं, उसे वो complete पढ़े रहते हैं, जैसे हमने आपको कैसे पढ़ा दिया कि Malaria, और अभी आपको Malaria मैं क इस चीज को पढ़ लिए हैं, उससे आपको दुबार, आप उससे उसको नहीं पढ़ा सकते हैं, अभी आपसे लीबर का question पढ़ा दिया है, गरंथी पढ़ा दिया है, जब गरंथी पढ़ा रहे थे तो आप लोग को complete याद था, अभी गरंथी से पूछेंगे, आप में से रिजल्ट हो जाएगा, तो फिर अगले महीने भी नहीं होगा, simple सी अपने आप से पुछेगा, अगर कल एक्जाम हो जाए, आप तियार हैं, अगर नहीं, तो फिर दो महीन बाद भी नहीं रहेंगे, क्योंकि इंसान अपना आदत नहीं बदल पाता है, सब कुछ बदल सकता हो अपना आदत नहीं बदल सकता है, तो दीरी दीरी इस चीजे आपकी आदत में सामील हो जाती है, अरे बाद में पढ़ेंगे, बाद में पढ़ेंगे, कभी नहीं होता है, एक चीज बस याद रहें, जो चीज हम आपको पढ़ा दिये हैं, घर जाएगे, नसता उसता लिए हैं उससे आपको सवाल पुछके कोई चला जाए ये गलत बात है ये एक कॉमा नादत है आप इस चीज को सुधार लिजे आपका रिजल में दोस-दोस चीज में ना हो जाएगा तब कहिएगा कई लोगों को देगे ना एक किवार को पंदरा को में रिजल्ट हो गया दो जाएगा तब करें लोगों को लोगों को भारा दरी सबका तो आज इसको तो दोसे मिनन में गाएभ हो जाता है